Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market के न्यूज़ के ऊपर। तो फ्रेंड्स मार्केट में अभी के टाइम में जितनी भी बड़ी न्यूज़ दिखेगी सबको कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले वाली न्यूज़ के ऊपर बात करें तो फ्रेंड्स ये आपको घाना के CBDC, CBDC डेवलपमेंट से रिलेटेड जो है ये न्यूज़ है। तो यहाँ पे वहाँ के जो गवर्नमेंट है, वहाँ के जो सेंट्रल बैंक है, उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट जो है उसको सामने लाया है, जिसमें कि कुछ की फीचर्स को आपको डिजिटल करेंसी को इशू, इशू करने को लेकर यहाँ पे दिखाया गया। तो चलो फ्रेंड्स बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो रिसेंट में अभी कुछ डॉक्यूमेंट जो है उसे रिलीज़ किया गया है, जो कि बैंक ऑफ घाना, उसमें उन्होंने अपना जो आउटलाइन दिखाया है जो कि किस चीज़ को लेकर है, तो डेवलप करने को लेकर है, CBDC डेवलपमेंट के लेकर जो आउटलाइन है उसमें कुछ की फीचर्स को उन्होंने जो इंक्लूड किया है उसी पर ये जो फ्रेंड्स न्यूज़ निकल कर आई है और उसी के बारे में फ्रेंड्स ये जो है आपको यहाँ पे रिपोर्ट जो देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनका ये कहना है कि ये जो बैंक के जो गवर्नर है ये इंसिस्ट देते हुए बोले कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर उनके यहाँ पर वो ओपन है किस चीज़ को लेकर, तो सजेशंस देने के लिए, और वो वहाँ पे सजेशंस दे रही है उनको, और साथ ही साथ वो हेल्प भी करेगी, ऐसा उन्होंने बोला है कि वो उनको हेल्प करेगी और वहाँ पे डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने को लेकर, उसे सक्सेसफुल बनाने को लेकर गवर्नमेंट की, वहाँ कर बैंक की, वहाँ के जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो हेल्प करेगी, ऐसा वहाँ का गवर्नमेंट का कहना है। और उन्होंने कुछ, अ, जो डॉक्यूमेंट वगैरह है उसको थोड़े बहुत रिलीज़ किए हैं, पूरे के पूरे नहीं, हल्का फुल्का कुछ डिटेल्स जो है रिलीज़ किए हैं, जो कि CBDC के डेवलपमेंट के रिगार्डिंग में है, ना कि अभी वहाँ पे लॉन्च डेवलपमेंट हुआ है, बट उसके रिगार्डिंग जो काम चल रहा है उससे रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स इसे मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा डिटेल में हम लोग को यहाँ पे पढ़ने की जरूरत है। तो चलो बढ़ते हैं हम लोग अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि एनोनॉमस है जो कि क्लेम करता है, मतलब कि कुछ ऐसा जो कि एक अननोन आदमी हो सकता है, एक अननोन ग्रुप हो सकता है, जो कि ये क्लेम कर रहा है कि उसने जो है अट्ठाईस जीबी, मतलब बैंक ऑफ रसिया का जो डॉक्यूमेंट है लगभग लगभग उसका अट्ठाईस जीबी जो है उसने रिलीज कर लिया है। तो इस तरह से ये जो रिपोर्ट है देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स एक हैकिंग ग्रुप है जो कि एनोनमस है, मतलब जिसके बारे में अभी पता नहीं है, जानकारी नहीं है, उसने ये पब्लिश करते हुए बोला कि उसने जो लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा है जो कि बिलोंग करता है बैंक ऑफ रसिया से, जिसको कि पहले ही ऊपर हेडिंग में दे दिया था कि लगभग लगभग अट्ठाईस जीबी का डाटा जो है उनका ये मानना है कि उन्होंने हैक कर लिया है, उसको वो लोग पब्लिश किए हैं, रिलीज करने की बात जो है निकल कर आ रही है। तो यहाँ पे कि the release comes after the collective announced it had hacked Russia central bank earlier this week. तो फ्रेंड्स अभी से एक वीक पहले लगभग ये खबर निकल कर आई थी कि कुछ हैकर हैं जिन्होंने ये दावा किया था कि उन्होंने जो है बैंक ऑफ रसिया को, मतलब जो वहाँ की सेंट्रल बैंक है उसके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो उसके डाटा होते हैं, उसको उन्होंने हैक कर लिया और वो वार्निंग दे रहे थे कि अभी हम लोग इस डाटा वगैरह को आने वाले टाइम में मतलब रिलीज़ कर देंगे। और ये वार्निंग वगैरह भी किससे रिलेटेड थी, तो जिस तरह से रसिया ने यूक्रेन पर वार किया है, आक्रमण किया, इसी से रिलेटेड उन्होंने भी धमकी दी थी दी थी। जिस तरह से अलग अलग प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं तो हैकर अपने स्टाइल में अपना जो काम है वो कर रहा था। तो यहाँ पे अब ये दावा किया जा रहा है कि उन्होंने जो है मतलब बैंक ऑफ रसिया के जो डॉक्यूमेंट है लगभग अट्ठाईस जीबी के लपेट में, उसको उन्होंने हैक किया है। लेकिन वहीं जो मॉस्को के मॉनेटरी अथॉरिटी है वो इस बात को मना कर रहे हैं और लास्ट वाली जो बात आई थी उसे भी उन्होंने डिनाई किया था। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अगली न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स सारी न्यूज़ जो थी लगभग कवर हो गई है, बस एक ये न्यूज़ है जो कि इंडिया की तरफ से है, जो कि crypto के एड गाइडलाइंस के लिए है। तो फ्रेंड्स चलो यहाँ पे अब देखते हैं। तो यहाँ पे है कि crypto के जो एडवर्टाइजिंग है उसके लिए कुछ गाइडलाइन है जो गवर्नमेंट ने निकाली है कि crypto करेंसी के विज्ञापन के लिए जो ए एस सी आई है, जो कि काउंसिल है इन सभी की, उन्होंने गाइडलाइंस जारी की है, जिसमें इन्होंने बोला है कि अब से एक अप्रैल 2022 से जो भी एड्स crypto उत्पादों और टोकन के लिए Disclaimer देना होगा। मतलब जैसे कि जो भी एडवर्टाइजमेंट होता है crypto को लेकर, उसमें जो भी आप टोकन और उत्पादों के लिए, crypto उत्पादों के लिए जो ऐड आप दिखाएंगे उसमें आपको Disclaimer देना होगा और उस Disclaimer में आपको साफ-साफ लिखना होगा। क्या लिखना होगा कि ये उत्पादन जो है अनरेगुलेटेड है और इन पर अत्यधिक जोखिम हो सकता है। और नीचे की अगर बात करें तो फ्रेंड्स नीचे अगर हम लोग आएंगे तो इसमें ये भी आपको देखने को मिलेगा कि इसमें आपको लिखा था कि ये अत्यधिक जोखिम भरा हो सकता है और अगर आपको रिस्क होता है या जोखिम होता है, अगर घाटा होता है, तो इसमें जो भी रेगुलेटर है उनकी कोई भूमिका, कोई योगदान नहीं है। ये सब कुछ आप समझे, इस तरह से करके जो है आपको ऐड अपना चलाना है। और इस तरह का जो गाइडलाइन है यहाँ पे इंडिया की तरफ से निकाला गया है, मतलब इंडिया का जो ऐड वाला जो काउंसिल है उन्होंने ये गाइडलाइन वगैरह बोला है कि इस तरह से आप फॉलो इसको करें। तो चलो फ्रेंड्स ये न्यूज़ थी जो कि इंडिया से थी छोटी मोटी, जिसको मैंने इसी में इंक्लूड करके कवर कर दिया। तो फ्रेंड्स लगभग सारे न्यूज़ को मैंने अभी कवर कर दिया जो भी मार्केट में मुझे दिखे फिलहाल के टाइम पर। आगे फिर कुछ न्यूज़ वगैरह अपडेट मार्केट में बढ़े आएंगे तो मैं उसको फिर से वीडियो बना के रिलीज़ कर दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर तो सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।